हाय एवरीवन, इस वाली वीडियो में दोस्तों मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ कैसे आप अपने iPhone या फिर आईपैड में न्यू एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपने एक रिसेंटली new iPhone को परचेज़ किया है, आपको जानना है कि कैसे आप अपने iPhone या फिर आईपैड में एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर सकते हैं, तो इस वाली वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। बहुत से व्यूअर को ऐसा लग रहा होगा यार ये तो बड़ा बेसिक टॉपिक है, इतनी ईजी टॉपिक पे वीडियो बनाने की क्या जरूरत है। तो मेरा यकीन करो दोस्तों, यहाँ पे यार बहुत से लोगों को यार iPhone में अपने एप्लीकेशन को Install करना भी नहीं आता है, क्योंकि यहाँ पे एंड्रॉयड की तरह काफ़ी सिंपल नहीं है एप्लीकेशन को डाउनलोड करना। यहाँ पे काफ़ी आपको चीज़ें जाननी पड़ती हैं और अगर आप पहली बार iPhone का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपको यह काफ़ी परेशान करेगा। तो आइए जान लेते हैं दोस्तों कैसे आप न्यू एप्लीकेशंस को अपने iPhone पे डाउनलोड करेंगे। और अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन भी दबाएं। सो गाइस यार अपने iPhone पे कोई भी एप्लीकेशन वगैरह को डाउनलोड करने के लिए यार आपके पास एक न्यू एप्पल आईडी होनी ज़रूरी है। अगर आपके पास यार कोई भी एप्पल आईडी नहीं है तो पहले आपको एक न्यू एप्पल आईडी क्रिएट कर लेनी है। अब न्यू एप्पल आईडी कैसे क्रिएट करते हैं इस पर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, लिंक मैं आपको इंड स्क्रीन पे दे दूंगा या फिर आई बटन पे दे दूंगा, वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं। जब आप यार न्यू एप्पल आईडी को क्रिएट कर लेंगे उसके बाद आपको अपने iPhone में app store को ओपन करना है। app store को ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको एप्पल आईडी को app store पे लॉगिन करना होगा। तो उसके लिए यार आप टॉप राइट प्रोफाइल पे टैप करेंगे। यहाँ पे आपको इस तरह का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, sign in with Apple ID. Simply आप इस पर टैप करेंगे। अब यार जो एप्पल आईडी आपके सेटिंग में लॉगिन हो रखी होगी, पहले तो ये कंफर्मेशन आएगा। अगर आप सेटिंग वाली एप्पल आईडी को ही app store पर लॉगिन करना चाहते हैं तो सिंपली आप कंटिन्यू पे टैप करेंगे। अगर आप सेटिंग वाली एप्पल आईडी को app store पर लॉगिन नहीं करना चाहते, न्यू एप्पल आईडी से लॉगिन करना चाहते हैं app store पे, तब आपको इस वाले ऑप्शन पे टैप करना है। तो यहाँ पे मैं न्यू एप्पल आईडी से लॉगिन करके दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे पहले ईमेल आईडी पे आप टैप करेंगे, यहाँ पे अपना एप्पल आईडी डालेंगे। एप्पल आईडी डाल लेने के बाद यार सिंपली आपको कंटिन्यू पे टैप करना है। इसके बाद यार आपसे पासवर्ड मांगा जाएगा तो आप अपने एप्पल आईडी का पासवर्ड डालेंगे। एप्पल आईडी का पासवर्ड डालने के बाद सिंपली आप डन पे टैप करेंगे। सो गाइस इसके बाद इस तरह का आपके सामने इंटरफेस आएगा। सिंपली आप not now पे टैप कर सकते हैं और इस तरीके से यार app store में आप अपने वाली एप्पल आईडी को लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद सिंपली आप डन पे टैप करेंगे। अब आपको यार वो एप्लीकेशन को सर्च करना है जिसको भी आप डाउनलोड करना चाहते हैं। इसके लिए सिंपली आपको सर्च पे टैप करना है और यहाँ पे आपको उस एप्लीकेशन का नाम डालना है। जैसे कि मैं यहाँ पे नाम डालता हूँ व्हाट्सएप, तो यहाँ पे व्हाट्सएप आ जाता है। सिंपली मैं इस पर टैप कर देता हूँ और यहाँ पे पहले नंबर पे मेरे को व्हाट्सएप मैसेंजर देखने को मिलेगा। सिंपली मैं इस पर टैप करूँगा और इसके बाद सिंपली आप गेट पे टैप करेंगे। इसके बाद यार आपके सामने इस तरीके से आएगा, आपसे टच आईडी मांगा जाएगा या फिर आपसे आपका फेस आईडी मांगा जाएगा। अगर आपने ये दोनों चीज़ें अपने iPhone पे सेटअप नहीं कर रखी है तब आपसे यार आपकी एप्पल आईडी का पासवर्ड मांगा जाएगा। तो सिंपली मैं यहाँ पे टच आईडी डाल दूंगा। जब आप टच आईडी, फेस आईडी या फिर अपना एप्पल आईडी का पासवर्ड डाल देंगे तो उसके बाद थोड़ा सा वेट करेंगे, आपकी जो एप्लीकेशन है यहाँ से डाउनलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे कुछ ही सेकंड में जो हमारी एप्लीकेशन है वो हमारे iPhone पे Install हो जाएगी, जैसे कि आप होम स्क्रीन पे देख सकते हैं व्हाट्सएप एप्लीकेशन आ चुकी है।
इस तरीके से यार कोई भी एप्लीकेशन को आप अपने iPhone पे डाउनलोड कर सकते हैं। सिंपली आपको app store में उस एप्लीकेशन का नाम डालना है। जैसे कि यहाँ पे मैं एक गेम भी सर्च कर लेता हूँ, बीजीएमआई काफ़ी पॉपुलर है। तो इस तरीके से यहाँ पे अभी हमें पबजी देखने को मिला, तो सिंपली हम इस पर टैप करते हैं, उसके बाद डाउनलोड पे टैप करते हैं। तो इस एप्लीकेशन की डाउनलोडिंग हमारे iPhone पे स्टार्ट हो जाएगी। तो इस तरीके से यार आप Apps वगैरह को अपने iPhone या फिर आईपैड में डाउनलोड करेंगे। वीडियो अगर आपको इंपॉर्टेंट लगे तो प्लीज़ यार वीडियो को एक लाइक कर देना। अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जोर से सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, bye bye.